Okay, hi guys, this is darshan khare और आज से हम शुरू करने वाले हैं 6D economic law के केस स्टडी लेक्चर्स। जो इन लेक्चर्स को देख रहा है उनको पहले मैं मेंशन कर दूं, ये लेक्चर्स उन्हीं के लिए है जिन्होंने ऑलरेडी मेरे साथ 6D economic law complete किया है। अगर आपने मेरे पास साथ 6D economic law already complete कर लिया है पूरा सब्जेक्ट, तो फिर ये केस स्टडी लेक्चर्स आपके काम के हैं, अदरवाइज आपको ये केस स्टडी लेक्चर्स समझ में ही नहीं आएंगे। अगर आप मेरे 6D economic law के न्यू स्टूडेंट हो तो आपको जो मैंने बुक सेट दिया है उस बुक सेट के अंदर केस स्टडी का बुक होगा, उस केस स्टडी बुक में से मैं ये लेक्चर्स ले रहा हूं। क्लियर है कंसेप्ट? लेकिन अगर आप मेरे ओल्ड स्टूडेंट हो 6D economic law के, ठीक है, और आपके पास में केस स्टडी का बुक नहीं है, तो ये केस स्टडी का बुक आप परचेस कर सकते हो फ्रॉम wow class dot com, ठीक है। ये केस स्टडी का बुक आप परचेस कर सकते हो वाव क्लास डॉट कॉम से। वहां पे ये नॉर्मल प्राइस के ऊपर आपको नॉर्मली मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा बुक है, मतलब मैं आपको केस स्टडी के बुक का ही सिर्फ साइज दिखाऊं, ठीक है। अ, तो this is the normal case study book if I am not wrong. हाँ नहीं, this is the normal, ये नहीं है, इससे थोड़ा सा कम ज़्यादा बुक है केस स्टडी का बुक, और नियरली हमने उसको मल्टी कलर बुक रखा है तो कॉस्ट उसके हिसाब से डिसाइड किया गया है। नियरली हम इस केस स्टडी बुक के अंदर 25 केस स्टडीज डिस्कस करेंगे, ठीक है। वैसे 50 केस स्टडीज है, एक केस स्टडी मैं डिस्कस करूंगा वन बाय मी, एंड एक केस स्टडी आपको होमवर्क के लिए दी जाएगी, ठीक है, one case study in the homework. तो हम 25 केस स्टडीज यहाँ पे कवर करने वाले हैं। 25 case studies we are covering nearly in the 13 lectures, जो छोटे-छोटे लेक्चर्स होंगे 13, जो नियरली हर एक दो दिन में रात को 9 बजे, आ, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर, मैं रात को 9 या 10 बजे, मैं let's say 10 बजे ही मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर प्रीमियर किए जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ को आपने याद रखना। सो जिनके जो ओल्ड वाले हैं, जिनके पास कोई केस स्टडी बुक नहीं है, उनके लिए मैंने केस स्टडी बुक बनाया है, वो आपको अवेलेबल रहेगा वाव क्लास डॉट कॉम पे। जिन्होंने अभी न्यू 6D economic law के, अ, एडमिशंस लिए, उनके पास केस स्टडी बुक ऑलरेडी होगा, तो उसमें से लेक्चर्स देख सकते हैं। हर दो दिन में, एवरी 2 डेज में एक लेक्चर यहाँ पे प्रीमियर होगा रात को 10 पी एम को, कि सोते सोते आप एक केस स्टडी लेक्चर्स देख लो तो आपका काम हो जाए, साथ में बुक आप लेके बैठना, ठीक है, तो आपका काम हो जाएगा। 10 पी एम भी इसलिए क्योंकि बहुत सारे बच्चों के नौ साढ़े नौ बजे तक क्लास खत्म हो जाते हैं, तो वो एक आधे घंटे में केस स्टडी कंप्लीट कर सकते हैं। अब केस स्टडी, अ, लेक्चर लेने के लिए कुछ स्टेप्स हम फॉलो करेंगे। सबसे पहले केस स्टडी लेक्चर के अंदर जरूरत आपको यह है बेटा कि आप केस स्टडी का रीडिंग ठीक से करो। आपको रीडिंग, केस स्टडी रीडिंग की, क्योंकि 2-3 पेजेस का केस स्टडी आता है एग्जाम में, ठीक है। सो आपको रीडिंग का हैबिट लगना चाहिए, यह सबसे पहला मोटो है। तो सबसे पहला स्टेप जो है हम केस स्टडी लेक्चर का वो लेने वाले हैं रीडिंग, मतलब आप खुद केस स्टडी पढ़ो। आप एक बार केस स्टडी पूरी पढ़ लोगे तो स्टेप 2 के अंदर ठीक है, स्टेप लिख लिया मैंने। स्टेप वन के अंदर आपने रीडिंग कर लिया, तो स्टेप टू के अंदर फिर मैं आपको उस केस स्टडी के हाईलाइटिंग फैक्ट्स बताऊंगा, मेन फैक्ट्स। मतलब आपका रीडिंग होने के बाद में मैं जब फैक्ट बोलूंगा तो एक समरी रीडिंग और समरी फैक्ट एनालाइजेशन एक साथ हो जाएगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी केस स्टडी रीड करके ही पढ़ा रहा हूं। और फिर ये फैक्ट बताने के बाद हम जाएंगे स्टेप थ्री के ऊपर, जिसके अंदर हम क्वेश्चन एंड आंसर सॉल्व करेंगे। जो क्वेश्चन एंड आंसर मैंने यहाँ पे चैप्टर वाइज डिवाइड करके रखे हैं कि स्पेसिफिक चैप्टर कौन-कौन से इन्वॉल्व है और उसके क्वेश्चन आंसर्स क्या है। इस तरीके से मैंने केस स्टडी का आंसर दिया है। तो हम शुरू कर रहे हैं पहले केस स्टडी से। आप जहां पे भी हो ये वीडियो अभी आप पॉज कर लो, आप आपका पूरा समय ले लो केस स्टडी को रीड करने के लिए, ठीक है। जब आपका ये पूरा केस स्टडी रीड हो जाएगा तो यहीं से आपने Lecture प्ले करना है। फिलहाल पॉज कर लो, क्योंकि मैं स्ट्रेट अवे स्टेप वन आपके ऊपर छोड़ रहा हूं रीडिंग के लिए, तो आपको रीड करना है बकायदा। फिर Lecture आप प्ले कीजिए, ठीक है, पॉज करके रीड कीजिए, फिर Lecture प्ले कीजिए, तो आप सीधा मेन फैक्ट्स के ऊपर पहुंच जाओगे। सो ये है केस स्टडी नंबर वन। इस केस स्टडी के अंदर क्या-क्या फैक्ट्स मेंशन किए हैं ये मैं आपको, अ, थोड़ा सा मेंशन कर दूं, ठीक है। विकास कपूर ये एक स्मॉल टाइम प्रोड्यूसर है बॉलीवुड के, ठीक है, और वो स्मॉल टाइम प्रोड्यूसर होने के बाद एक मूवी रिलीज करना चाहते हैं इंडिया में, ठीक है। ये यहां पे इन्होंने फैक्ट बोले गए हैं। Vikas Kapoor Bollywood actor with his dream and aspiration to come to Mumbai 2010, blessed with a charming personality and a small time producer in the Bollywood, ठीक है। Opportunity is not to die for Vikas, but definitely an option and a chance to look for. The movie was released in October 2011. Vikas received a recognition for his work and soon signed up for the movie project. ठीक है, ये बोला है। उसके बाद में उसको खुद का प्रोडक्शन हाउस ओपन करना है, ये बोला गया है। तो उसने फरवरी 16 2013 को कंपनी इनकॉर्पोरेट की, शेयर कैपिटल 10 लाख रुपए के साथ में, और साथ में उसको एक मूवी वीके फिल्म्स प्राइवेट लिमिटेड करके उसने शुरू किया, और उस प्रोडक्शन हाउस में उसको एक मूवी रिलीज करनी है दिल से दिल तक, ठीक है। इस चक्कर में विकास ने न्यूयॉर्क से एक फ्लाइट पकड़ी है जिसके थ्रू वो इंडिया में आना चाहता है। जब उसने इंडिया में आने की कोशिश की तो उस केस में उसने 50 ग्राम का गोल्ड परचेस, 50 रुपीस पर ग्राम के हिसाब से गोल्ड परचेस किया है और यूएस डॉलर 50 पर ग्राम के हिसाब से। उसने एक गोल्ड नेकलेस परचेस किया है 80 ग्राम्स का एंड साथ में एक 30 ग्राम्स का उसने परचेस किया है।
यूएस डॉलर 20 पर ग्राम के हिसाब से, ठीक है। अब ये दोनों नेकलेस परचेस करके वो ग्रीन चैनल से पास कर रहा है खुद को। नाउ नॉर्मली जब आप कोई गोल्ड नेकलेस वगैरह गोल्ड की वैल्यूएबल चीजें लाते हो और वो स्पेसिफिक लिमिट के ऊपर है, हालांकि ये हमने हमारे सिलेबस में कहीं देखा नहीं है क्योंकि हमारे सिलेबस में बहुत कम कंटेंट दिया है इस बारे में, पर वो स्पेसिफिक लिमिट के अगर ऊपर है तो आपने ग्रीन चैनल नहीं, आपने डिक्लेरेशन वाले रेड चैनल के थ्रू इसको जाना चाहिए और डिक्लेयर करना चाहिए कि ये ज्वेलरी या ये गोल्ड मैं ला रहा हूं, ये किसी स्पेसिफिक पर्सन के लिए ला रहा हूं और उसके ऊपर कोई इंपोर्ट ड्यूटी है तो उसने पे करनी चाहिए। फिर थोड़ा सा केस स्टडी टर्न होता है, एक dream land reels private limited नाम का, अ, बॉलीवुड प्रोडक्शन इंडस्ट्री है, ठीक है, वो बॉलीवुड पे मूवीज बनाता है, ठीक है, और उसका मार्केट शेयर 35% है ये बोला है, क्योंकि उसने एक बहुत बड़े स्टार के साथ में एक मूवी रिलीज किया है तो उसका मार्केट शेयर 35% है। अब जैसे ही ये मार्केट शेयर 35% बोलते हैं, मुझे अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन का यहां पे, अ, थोड़ा सिग्नल मिलता है इमीडिएटली। पहले तो यहां, अ, जो ऊपर डिक्लेरेशन है वो regarding FEMA, foreign exchange management act के डिक्लेरेशन के बारे में बात की जा रही है, जो गोल्ड वगैरह वो ला रहा है। फिर यहां पे उन्होंने बोला है कि एक दूसरी कंपनी है जो एग्जिस्टिंग हमारे विकास की कंपनी है, उसके कंपटीशन में दूसरी कंपनी है जिसका मार्केट शेयर 35% है, तो यहां अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन का थोड़ा सा स्मेल आता है, पर यह है या नहीं है ये अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है। ओनली thirty percent मा-, 35% मार्केट शेयर की वजह से डोमिनेंट पोजीशन होना ये कंपलसरी नहीं है। 35% market share not lead to dominant position, not lead to dominant position. और बिना डोमिनेंट पोजीशन के अब्यूज भी नहीं हो सकता, ये हमने देखा है। मैंने आपको हमेशा बोला है अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन होने के लिए पहले डोमिनेंट पोजीशन होना चाहिए, फिर ही अब्यूज हो सकता है। क्या 35% मार्केट शेयर से डोमिनेंट पोजीशन क्रिएट होगा? नॉट नेसेसरी, ठीक है, ये चीज को आपने याद रखना। तो अब्यूज की बात अलग जाएगी। अब ये जो कंपनी है ये एक मूवी रिलीज करना चाहती है हीरो नंबर 1, जो एक मेगा स्टार के साथ ब्लॉकबस्टर मूवी वो बनाना चाहते हैं, और ये फिल्म के राइट्स उन्हीं को मिलेंगे जो उनके दूसरी मूवी को भी सब्सक्राइब करेंगे, लव टेल्स। मतलब जितने भी सिंगल स्क्रीन ओनर्स है, सिंगल स्क्रीन ओनर्स की बात की जा रही है, ये सिंगल स्क्रीन ओनर्स जब अगर इनको हीरो नंबर 1 मूवी का राइट चाहिए, अ, स्क्रीन के ऊपर पब्लिश करने का, तो उनको लव टेल्स मूवी का भी राइट परचेस करना पड़ेगा। ये उन्होंने कंपलसरी पॉइंट डाला है। तो यहां सवाल उठता है कि एक मूवी को बेचने के लिए दूसरी मूवी कंपल्शन करना, ठीक है, एक मूवी लेने के लिए दूसरी मूवी कंपल्शन करना, क्या ये अब्यूज और डोमिनेंट पोजीशन है? एक बड़ा सवाल यहां पे आता है। विकास इंडिया में आता है और वो दिल से दिल तक मूवी बनाता है और रिलीज करता है 14 फरवरी 2016 को, जब इनका लव टेल्स मूवी रिलीज हो रहा है। देखो लव टेल्स का भी डेट जो दिया है वो 14 फरवरी 2016 ही दिया है।
तो विकास का जो प्रोडक्शन हाउस है और जो दूसरा प्रोडक्शन हाउस है, ठीक है, इन दोनों ने एक ही दिन पे मूवी रिलीज की है, 14 फरवरी 2016 वैलेंटाइंस डे पे इन्होंने मूवी रिलीज किया है। पर जो अपोजिट प्रोडक्शन हाउस है विकास के, उसका इशू ये था कि उसने पहले एक मूवी रिलीज किया था हीरो नंबर 1 मेगा स्टार के साथ, और वो हीरो नंबर 1 वो तभी रिलीज कर सकता था सिंगल स्क्रीन वाला जब वो लव टेल्स मूवी रिलीज करने का भी एग्रीमेंट साथ में करता है। तो मतलब ऑब्वियस सी बात है कि हीरो नंबर 1 को ज्यादा रिस्पॉन्स आएगा और हीरो नंबर 1 के रिस्पॉन्स का यूज करते हुए लव टेल्स को भी आ, आ, स्पॉन्सर किया जा रहा है। तो क्या ये अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन है, ये यहां पे सवाल पैदा होता है, ठीक है। <clears throat> अब यहां पे बोला गया है कि भाई basically abuse of dominant position का केस चल रहा है, तो उनके लॉयर ने ये एक मूव लिया है कि भैया ये अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन के अंदर फंसेगा या नहीं फंसेगा। फिर उसके बाद में अगली बात की जा रही है, इन दिसंबर 16 विकास मूवी दिल से दिल तक गॉट रिलीज्ड, ठीक है, 14 फरवरी को रिलीज करने वाला था, but it was it was December 16 Vikas movie Dil Se Dil Tak release and manage to reasonably do well. जो 14 फरवरी को रिलीज करने वाला था, तो उस सिचुएशन में उसको समझ में आया कि कॉम्पिटिटर कंपनी ही 14 फरवरी को मूवी रिलीज कर रही है, तो उसने मूवी को होल्ड किया, दिसंबर 2016 में मूवी रिलीज करने की कोशिश की और उसमें से 80 लाख का नियरली उसको प्रॉफिट हुआ, जिसमें से 40 लाख का रेम्यूनरेशन उसने अर्न किया। बचे हुए पैसों में से वो खुद के रिलेटिव्स को एक फार्म हाउस खरीद के देना चाहता है, फार्म हाउस पनवेल पे 30 लाख का। अब यहां पे फेमा के प्रोहिबिटेड कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शन का यहां पे ये आता है कि भैया विकास तो एनआरआई है, तो एनआरआई तो इंडिया में फार्म हाउस में इन्वेस्ट नहीं कर सकता, 5 प्रोहिबिटेड ट्रांजैक्शन है फेमा में, chit fund, निधि company, agriculture plantation activity, real estate business and construction of farm houses, इसके अंदर इन्वेस्ट नहीं कर सकता। तो क्या विकास ये खुद के मम्मी वगैरह के नाम पे ले सकता है, खुद के रिलेटिव के नाम पे ले सकता है? और अगर ये खुद के रिलेटिव के नाम पे लेता है तो देखना यहां पे फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट के साथ में बेनामी प्रॉपर्टीज का भी केस यहां पे बन जाता है, क्योंकि मम्मी या दीदी के नाम पे अगर कोई प्रॉपर्टी आप लेते हो तो बेनामी प्रॉपर्टीज का भी केस बनेगा। देखो केस कहां कहां से आ रहा है, फेमा इन्वॉल्व है, कंपटीशन एक्ट इन्वॉल्व है, बेनामी प्रॉपर्टीज इन्वॉल्व हो चुका है ऑलरेडी, 3 एक्ट तो कम से कम यहां पे इन्वॉल्व है। ये चीज होने के बाद में विकास आ, ने एक प्रपोजल डाला है उसकी गर्लफ्रेंड को। Shaira was thrilled to see the gift of the Vikas, और वहां पे वो प्रपोज करना चाहता है उसको, दोनों एंगेज हो चुके हैं, ठीक है। और Vikas happy for the everything, और साथ में विजिटेड अ रैपर, वो रैपर के साथ में काम करना चाहता है और वो रैपर उसको सम पे करता है 5 लाख रुपीस का एज अ रेम्यूनरेशन विकास को, बिकॉज विकास प्रोड्यूसर है, रैपर सिंगर है, तो दस साथ में वीडियो एल्बम वगैरह निकालेंगे रैप सॉन्ग के ऊपर, डांस ट्रांस नाम का, 5 लाख रुपए उसके लिए उसने पे किए।
मिस्टर कटारिया वाज ग्लैड, उसके बाद में 5 lakh to be paid from the remuneration, ठीक है, uh, that Vikas has earned from the first movie, ठीक है। And Vikas was so impressed that he was willing to purchase a copyright for the song. Vikas पे कर रहा है 5 लाख रुपए डांस ट्रांस के रैपर को, जो रैपर है उसको 5 लाख रुपए विकास, विकास दे रहा है और वो 5 लाख उसने अर्न किए हैं from the his first movie, ठीक है। तो विकास दे रहा है यहां पे रैपर को। फिर मिस्टर कटारिया जो जिंदगी के अंदर यहां पे बोला गया है, अ, Kataria was glad that he could earn rupees 5 lakh from Vikas, जो रैपर था, ठीक है। और उसके बाद में felt that his achievement and pleaded to lend him some money. Mister Kataria gave him 5 lakh as a loan. Rajan signed a document to return to Mister Kataria. Rajan used the money his uncle gave him with additional sum of 3 lakhs rupees from uncounted money purchase of garage in the Nagpur. तो यहाँ पे अब ये कटारिया के फैमिली के ऊपर शिफ्ट हो गया है कि <laughs> कटारिया ने खुद के भाई, अ, जो नेफ्यू है उसको पैसा दे दिया 5 लाख, उसने उसके अंकल से और 3 लाख जमा किया, ऐसा करके एक और केस यहाँ पे बेनामी का देने की कोशिश की है। चलो तो फैक्ट मैंने आपके सामने रख दिए, अब क्वेश्चंस एक एक करते हैं। सबसे पहले कंपटीशन एक्ट के question. DRPL has kept a condition in front of the exhibitioners who has single screen theaters to purchase a right of exhibitioning both the movies Hero Number 1 and Love Tales. मैंने आपको ऑलरेडी बोला था कि जिसको हीरो नंबर 1 चाहिए उसको लव टेल्स खरीदना पड़ेगा ये एग्जीबिशन करने के लिए। ये यहाँ पे उन्होंने कंडीशन डाला है। Though there was a written document, no written document for this regard, इसके लिए कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं था, कोई रिटर्न एग्रीमेंट नहीं था। क्या हम इस चीज को सिंगल थिएटर में इसको इशू करने के लिए हम क्या इसको एंटी कॉम्पिटिटिव अब्यूज और डोमिनेंट पोजीशन मान सकते हैं? तो इसका आंसर है it is a anti competitive agreement, ठीक है, ये इसको एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट माना जा सकता है। अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन में इसको नहीं मान सकते क्योंकि कंपनी का डीआरपीएल का कोई डोमिनेंट पोजीशन अभी तक के प्रूफ नहीं हुआ है। कंसेप्ट समझ में आया है? उसका 35% ही मार्केट शेयर है तो उसको डोमिनेंट पोजीशन नहीं कहा जा सकता। दूसरा, DRPL is the one of the oldest companies in the Bollywood industry that is engaged in the production and distribution of the film over the India. The film Hero Number 1 is a mega starrer. Hence, it can be said that, uh, क्या डोमिनेंट पोजीशन DRPL है का है? सो, सिर्फ एक मेगा स्टार हीरो को, uh, कास्ट करने से आपकी कंपनी डोमिनेंट पोजीशन में आ जाएगी ऐसा बोलना मुश्किल है। So it is not certain if DRPL is in the dominant position और नॉट, ठीक है, अ, ये थोड़ा अनसर्टन है, हम इसको पूरे तरीके से नहीं बोल सकते। अ, भले ही लॉन्ग टाइम इंडस्ट्री में है बट उस वजह से डोमिनेंट पोजीशन क्रिएट होना जरूरी नहीं है, मार्केट शेयर भी स्ट्रांग चाहिए। मेगा स्टारर फिल्म होने की वजह से डोमिनेंट पोजीशन होना जरूरी नहीं है, ठीक है। DRPL enjoys a monopoly in the market, monopoly भी नहीं है, सिर्फ 35% तक के मार्केट शेयर है, तो हम इसको डोमिनेंट पोजीशन नहीं बोल सकते।
Shaira wishes to earn a royalty by assigning a copyright of the rap song Dance Trance, the same is not possible, क्योंकि इसके लिए पेमेंट जो किया है वो विकास ने किया है और, अ, विकास, अ, जो है इस कॉपीराइट को खुद के पास रख सकता है, बाद में वो भली गिफ्ट वगैरह कर दे शहरार को, अ, जब उसका नाम है जिंदगी में नाम भी नहीं पड़ते आ रहा, उसको गिफ्ट करे वो बात की बात है। Under which section of the Competition Act Vikas can file a case to the authority? देखो अब्यूज ऑफ डोमिनेंट पोजीशन का तो केस है नहीं, तो यहां पे सेक्शन 3 और 4, जो सेक्शन नंबर 3 एंड सेक्शन नंबर 4 है एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट का, उसके अंदर आप ये केस फाइल कर सकते हो। डोमिनेंट पोजीशन वाला केस नहीं है तो उसके अंदर आप फाइल नहीं कर सकते। नेक्स्ट वाला वीएफपीएल विकास फिल्म्स जो उसका विकास का कंपनी है, has reported DRPL for contravention of the provision of Competition Act, please examine the case and elaborate the finding. तो विकास ने जो बोला है कि इनका डोमिनेंट पोजीशन वगैरह है, हो सकता है एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट हो पर डोमिनेंट पोजीशन नहीं है। तो यहां पे कंक्लूजन में मैं पढ़ूंगा, आप चाहिए तो आंसर पढ़ सकते हो, इसका कोई दिक्कत नहीं, पर कंक्लूजन पे मैं आऊंगा। What need to be ascertained in this case where the exist of appreciable adverse effect. पहली बात तो मैंने कंपटीशन एक्ट में हमेशा बोला है कि क्या अप्रीसिएबल एडवर्स इफेक्ट है, इस चीज से फर्क पड़ता है, ठीक है, क्या डोमिनेंट पोजीशन है, इस चीज से फर्क पड़ता है, क्या, क्या अब्यूज है, इस चीज से फर्क पड़ता है। Single three screen theatres account for merely 35% of market share. Hence to note that single screen theater had a freedom to make a choice whether to agree to a condition or not. Single screen theater का 35% market share है इनका, तो सिंगल स्क्रीन थिएटर के पास चॉइस है, वो बचे हुए 65% जिनका मार्केट शेयर है उनके साथ में डील कर सकता है, जरूरी नहीं है कि उन्होंने डीआरपीएल के साथ ही करना चाहिए। तो इस वजह से हम ये बोल सकते हैं कि भैया डोमिनेंट पोजीशन इतना नहीं है। An enterprise has a legal right to grow its business, ठीक है, खुद का बिजनेस ग्रो करने का उसको राइट है। तो अगर वो टाई इन नेचर का एग्रीमेंट देते हैं सिंगल स्क्रीन थिएटर को, तो it is not violation because dominant position नहीं है। अब्यूज तभी होता है जब डोमिनेंट पोजीशन हो। Section 19 list down the factors that CCI should consider for the same, ठीक है। Theatres has neither created a barrier for new entrant, कोई भी नए एंट्रेंट के लिए कोई नया बैरियर क्रिएट नहीं किया गया है, ठीक है। And VFPL had open, uh, option for pre, uh, preponing और पोस्टपोनिंग द रिलीज, जो उसने किया प्रीपोन या पोस्टपोन रिलीज करने का वीएफ मतलब विकास को जो ऑप्शन था उन्होंने यूज भी किया है। तो ऑब्वियस सी बात है यहां डोमिनेंट पोजीशन का केस नहीं बन पाएगा, ये चीज को याद रखना। अब देखो कंपटीशन एक्ट के सभी क्वेश्चन मैंने सेग्रीगेट करके सेपरेटली दिए हैं इस केस स्टडी के ऊपर। दूसरे है बेनामी प्रॉपर्टीज के। Is miss, uh, mister Kataria liable to commit benami transaction?
No, because not a party to crime. कोई बेनामी ट्रांजैक्शन नहीं है क्योंकि उनका, अ, पार्टी टू क्राइम नहीं है, ठीक है, और कोई भी दूसरे पर्सन के नाम पे उन्होंने पैसा वैसा रेज नहीं किया है। Uh, evaluate Panvel farm house transaction done by Mister Vikas Kapoor and Mrs Shanti Kapoor. Uh, जो इन्होंने पनवेल का फार्म हाउस परचेस किया है, क्या वो बेनामी ट्रांजैक्शन बोला जाएगा? क्योंकि विकास का पैसा था 30 लाख और उसने शांति कपूर के नाम पे इसको परचेस किया है, तो क्या ये बेनामी ट्रांजैक्शन माना जाएगा? If the transaction is valid, justify with the reason. खुद ही ने आंसर दे दिया, बोले ट्रांजैक्शन वैलिड है तो रीजन दो, मतलब ट्रांजैक्शन वैलिड है, <laughs> ठीक है। तो देखो नीचे कंक्लूजन के अंदर, in the given case consideration has been paid from the known source, that is remuneration earned by Vikas. जब अननोन सोर्स होता है तो बेनामी ट्रांजैक्शन हो सकता है। Farm house is not held jointly by, uh, jointly by the mother and the son for the exception to apply. Hence the transaction for purchase of Panvel farmhouse in the name of Mrs. Shanti Kapoor, mother of Vikas Kapoor, this is a benami transaction. भले ही नोन सोर्स से पैसा क्यों ना आया हो, पर मम्मी के नाम पे फार्म हाउस लेना, अगर जॉइंटली भी होल्ड करते तो बात अलग रहती थी, पर मॉम के नाम पे फार्म हाउस लेना, it is a kind of benami transaction. ये चीज को आपने बड़े अच्छे तरीके से याद रखना है। Mrs Shanti Kapoor retransfer the Panvel farm house to Vikas. Shanti Kapoor ने फार्म हाउस वापस, अ, विकास को ट्रांसफर करना चाहते हैं, क्या कर सकते हैं? नहीं। बेनामी प्रॉपर्टी ट्रांजैक्शन एक्ट में सेक्शन 6 में मेंशन किया है कि एक बार बेनामी नार के नाम पे कोई प्रॉपर्टी आ गई तो जब तक इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं होता वो प्रॉपर्टी वापस जो फाइनेंसर है उसके नाम पे नहीं आएगा, ठीक है। So retransfer should be considered as null and void. Conclusion, the transaction of retransferring is null and void. Suggestion, अगर इनको प्रॉपर्टी ट्रांसफर करनी भी है तो इनको गिफ्ट डीड एग्जीक्यूट करना चाहिए for the purpose of transfer. मतलब विकास ने खुद के नाम पे लेके गिफ्ट डीड करना चाहिए, अ, उनके मम्मी के नाम पे, या उनको रीट्रांसफर भी करना है। रीट्रांसफर तो अलाउड नहीं है, बट अगर विकास मम्मी के नाम पे फार्म हाउस लेना चाहता है तो गिफ्ट डीड करनी चाहिए। नेक्स्ट आता है प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग। अब यहाँ पे प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग मतलब मैंने जो फेमा बोला था that is a case of money laundering, because, uh, import duty वगैरह वाले सिचुएशंस जो मनी लॉन्ड्रिंग में कवर किए जाते हैं। अब मनी लॉन्ड्रिंग के शेड्यूल्स में मेंशन किया गया है कि नॉर्मली आप कितना ला सकते हो। अब ये थोड़ा सा आउट ऑफ स्कोप वाला क्वेश्चन है। यहां सवाल उठता है कि जो विकास ग्रीन चैनल के थ्रू आया है क्या वो गिल्टी है, क्या उसने रेड चैनल के थ्रू ज्वेलरी लेके डिक्लेरेशन देके आना चाहिए, ये यहां पे पूछा गया है। तो मैं यहां पे मेंशन करना चाहूंगा कि भाई साहब 20 ग्राम का ज्वेलरी, ठीक है, जेंटलमैन पैसेंजर को अलाउड है with a value cap of 50,000 rupees. ये अभी कभी हमने हमारे सिलेबस में पढ़ा नहीं है, पर ये मनी लॉन्ड्रिंग के शेड्यूल्ड ऑफेंसेस में दिया जाता है, बट ये सिलेबस में नहीं है। अब इन्होंने कैसे सवाल पूछ लिया इन्हीं को पता, बट फाइन हम यहां पढ़ लेते हैं। 20 ग्राम ज्वेलरी मैक्सिमम मेल पैसेंजर को अलाउड है 50,000 रुपीस की, और 40 ग्राम ज्वेलरी मैक्सिमम 1 लाख रुपीस के अलाउड है फीमेल पैसेंजर को।
ठीक है, ये यहाँ पे मेंशन किया गया है। अदरवाइज वो प्रोसीड्स ऑफ क्राइम माना जाता है। अब देखो विकास क्या लेके आया, 3,20,000 रुपए की ज्वेलरी लेके आया, 4,000 यूएस डॉलर की, और 48,000 रुपए की ज्वेलरी आया लेके आया सिल्वर स्टर्लिंग की, एंड वॉच जो है वो वर्थ 44,000 की है। तो उसने रेड चैनल के थ्रू जाना चाहिए था और उसने उसका डिक्लेरेशन देना चाहिए था, ये यहाँ पे मेंशन किया गया है। कंसेप्ट समझ में आ रहा है सबको? हाँ है ना। तो यहाँ पे आपका पहला केस स्टडी खत्म होता है। मैं चाहूंगा कि इन केस स्टडीज के आंसर आप कृपया पढ़ लीजिए अभी आराम से, और फिर इसके बाद में हम सेकंड केस स्टडी के ऊपर जाते हैं। मैं एक आध दो मिनट का ब्रेक लेता हूँ, फिर हम सेकंड केस स्टडी के ऊपर मूव होंगे। सेकंड केस स्टडी आपका होमवर्क है। एक केस स्टडी 1 मैं करूंगा, second case study homework, third case study वापस से मैं करूंगा। ठीक है, please go for the same, go for it fast. एक बार सभी के आंसर्स पढ़ लीजिए। मेरा डिस्क्रिप्शन आपको क्लियर नहीं होगा तो रिवर्स कर करके देख लीजिए कि सर ने क्या बोला है, तो ही जाके समझ में आएगा।
Done everybody? Okay, so first case study आपने अगर रीड नहीं किया होगा अभी भी पॉज कर लीजिए, फर्स्ट केस स्टडी रीड कर लीजिए, फिर हम सेकंड केस स्टडी आपका होमवर्क है, मैं थर्ड केस स्टडी के ऊपर शिफ्ट हो जाऊंगा, ठीक है। पॉज कर लीजिए। चलो पॉज करके अगर आप वापस आए हो तो we are starting with the third case study. Prem Mehra, ठीक है, प्रेम मेहरा ये एक बिजनेसमैन है, इसका एक कंपनी है जो कंपनी इन्वॉल्व है इन फाइनेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर एंड टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है। ये चेयरमैन है कंपनी का जो इन्वॉल्व है फाइनेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर टेलीकम्युनिकेशन। उस कंपनी में काफी सारे शेयर होल्डर्स है, जैसे इसके तीन, आ, अशीमा मेहरा, आ, प्रेम मेहरा की वाइफ का नाम है, मिस्टर आदित्य मेहरा, अखिल मेहरा, कियारा मेहरा, ये सब आदित्य मेहरा सबसे बड़ा सन है, कियारा मेहरा सबसे छोटी बेटी है, ठीक है। इसके माँ है प्रेम मेहरा की अनुराधा मेहरा, जो 10% इक्विटी शेयर होल्ड करता है प्रीमियम कंपनी में, प्रीमियम कंपनी जो प्रेम मेहरा की कंपनी है, ठीक है। और आशिमा मेहरा ये फिलांथ्रोपी में भी इन्वॉल्व है, ठीक है। फिलांथ्रोपी मतलब लोगों के भले के लिए भी चैरिटी वर्क वगैरह करती है। फिर उसके बाद में आ, कंपनी ने 3 जून 2004 में टेलीकम्युनिकेशन बिजनेस शुरू किया और जीएसएम सीडीएमए सर्विसेज के साथ। सीडीएमए का मतलब होता है पहले फोन आते थे जिसमें सिम कार्ड ऑलरेडी बिल्ट होता था, दूसरा सिम कार्ड आप चेंज नहीं कर सकते थे। रिलायंस कम्युनिकेशन के अनिल अंबानी के पहले फोन ऐसे हुआ करते थे, सीडीएमए, दूसरे किसी कंपनी का सिम कार्ड नहीं चलेगा, सिर्फ उसी कंपनी का चलेगा ऐसे। और जीएसएम सर्विसेज कंपनी ने 2009 में शुरू की, ठीक है। कंपनी ने कोऑपरेशन किया, यहाँ कॉर्पोरेशन वर्ड यूज किया है, जो बेसिकली कॉर्पोरेशन वर्ड यूज किया है, जो कोऑपरेशन होना चाहिए। जापानीज कंपनी के साथ उन्होंने एंड्रॉइड स्मार्टफोन रिलीज किए 2014 में। इस कंपनी ने एक ZTSL नाम की कंपनी एक्वायर की है, Z phone tele services limited, और उस कंपनी के 292 करोड़ के ड्यूज पे करने के भी अगले 5 साल के अंदर उन्होंने प्रॉमिस किया है, जिससे उनको स्पेक्ट्रम मिल रहा है और उनका बिजनेस बढ़ाने के लिए। 2007 में इन्होंने गणेशन फिल्म्स नाम की एक कंपनी एक्वायर की थी, जिसको उन्होंने बाद में कन्वर्ट कर दिया प्रीमियम मीडिया टेक नेटवर्क्स नाम की कंपनी के अंदर, ठीक है। फिर इस कंपनी ने कंसोर्टियम ऑफ इंडियन बैंक्स और फॉरेन बैंक से बड़े पैमाने पे लोन उठाया। कंसोर्टियम ऑफ इंडियन बैंक्स और फॉरेन बैंक्स पे। अगर आपने अभी तक के केस स्टडी नहीं पढ़ा है तो अभी भी पॉज करके वापस से केस स्टडी पढ़ लीजिए पूरा का पूरा, क्योंकि वो स्टेप नंबर 1 है, मैं स्टेप नंबर 2 पे खड़ा हूं। कंसोर्टियम ऑफ इंडियन बैंक और फॉरेन बैंक से इन्होंने लोन उठाए हैं, अलग अलग बैंक और उनके अमाउंट दिए हैं, डजेंट मैटर। अगर जब जहां कैलकुलेशन का सवाल आएगा वहां पे हम इनके अमाउंट्स को ध्यान रखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद में मेंशन किया है कि कंपनी ने एक प्रीमाइसेस भी लीज रेंटल के ऊपर लिया था और उस लीज रेंटल के प्रीमाइसेस के पेमेंट पे उन्होंने डिफॉल्ट किया है। कंपनी 2000 कंपनी आगे देखा जाए तो लॉस मेकिंग हो जाती है और बैंक के इंस्टॉलमेंट्स पे करने में भी डिफॉल्ट करती है। मतलब बैंक के इंस्टॉलमेंट भी पे नहीं कर रही है और जो लीज रेंटल प्रीमाइसेस है उस प्रीमाइसेस के लीज रेंटल्स भी वो पे नहीं कर रही है, ये यहाँ पे मेंशन किया है। कंपनी ने रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में कई सारे प्रोजेक्ट शुरू किए, जैसे वाशी मुंबई में उन्होंने पहले प्रोजेक्ट शुरू किया था 500 स्क्वायर मीटर का, फिर नागपुर में प्रीमियम, प्रीमियम सीरीन नाम के वाशी मुंबई में, फिर प्रीमियम कोडनेम नाम से नागपुर में शुरू किया था 5000 स्क्वायर मीटर का, और फिर प्रीमियम लाइफस्टाइल नाम से थाउजेंड, फाइव थाउजेंड स्क्वायर मीटर का, तो 50,000 स्क्वायर मीटर का नागपुर में, 5000 स्क्वायर मीटर का इधर प्रीमियम लाइफस्टाइल पूना में, प्रीमियम रॉयल सीरीनिटी नासिक में, तो ऐसे अलग-अलग प्रोजेक्ट शुरू किए थे। पर कंपनी की हालत खस्ता हो गई, इसलिए कंपनी इतना सारा कॉस्ट प्रोजेक्ट पे नहीं लगा सकती थी, तो कंपनी ने स्केल ऑफ ऑपरेशन कम किए और नंबर ऑफ प्रोजेक्ट डाउन किए, जिसके अंदर जिन, जो इनका प्रीमियम सीरीन वाला, अ, वाशी मुंबई का प्रोजेक्ट था वो सिर्फ 8 अपार्टमेंट का प्रोजेक्ट इन्होंने जमा करके कम कर दिया और बचे हुए प्रोजेक्ट्स में भी उन्होंने रिक्वायर्ड चेंजेस यहां पे किए हैं। ठीक है, ये चेंजेस बड़े काम के हैं क्योंकि रेरा की एप्लीकेबिलिटी के काम में आने वाले हैं। फिर उसके बाद में बोला गया है कि अलग-अलग लोगों ने इनके ऊपर केस किया for the purpose of non payment. फिर जब इनसे प्रोजेक्ट हैंडल नहीं हुआ तो इन्होंने दूसरे किसी, अ, प्रोजेक्ट बिल्डर को, प्रमोटर को ये प्रोजेक्ट हैंड ओवर कर दिया और उस प्रमोटर ने वो हैंड ओवर किया हुआ प्रोजेक्ट संभालना है, ये बोला गया है। फिर एक क्रेडिटर्स इन्हें इनके खिलाफ मीटिंग ली, आईबीसी के अंदर क्रेडिटर्स इनके खिलाफ जाना चाहते हैं और किस तरीके से क्रेडिटर खुद, अ, कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स में इन्वॉल्व होंगे, क्या उनको वोटिंग राइट है या नहीं है, ये यहां पे क्वेश्चंस दिए गए हैं। तो एक एक चीज हम शुरू करेंगे। अभी भी आपने अगर केस स्टडी नहीं पढ़ा होगा तो केस स्टडी के हाईलाइट जान के आपको फायदा नहीं है, वापस पॉज कीजिए, पूरा केस स्टडी पढ़िए, वापस हाईलाइट्स एक बार देखिए और फिर क्वेश्चन आंसर सॉल्विंग पे आना। सबसे पहले रियल एस्टेट रेगुलेशन एक्ट के क्वेश्चंस है। In which of the 4 real estate project started by premium company registration of project is not mandatory? तो भैया जो स्केल डाउन ऑपरेशंस है उसके हिसाब से प्रीमियम सीरीन में नहीं लगेगा बिकॉज 8 फ्लैट से कम का है और 500 स्क्वायर मीटर से ज्यादा भी नहीं है। बाकी आई गेस सब जो है वो रियल एस्टेट के जो 500 स्क्वायर मीटर की रिक्वायरमेंट है या 8 फ्लैट की रिक्वायरमेंट है कंप्लाई कर रहे हैं तो उनको रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा। सिर्फ प्रीमियम सीरीन ऐसा है जिसमें 8 ही फ्लैट्स है और 500 स्क्वायर मीटर के नीचे का डेवलपमेंट एरिया है, तो इसको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है। दूसरा सवाल, Mister Harshit has himself announced that any person making a booking via their agency will give extra discount in regard to the provision of RERA. पहले तो मिस्टर हर्षित, क्या एजेंसी रजिस्टर्ड है? नहीं। तो क्या ये एडवर्टीजमेंट वैलिड है? नहीं। तो ये मिसलीडिंग एडवर्टीजमेंट है for the buyer for their services not intended to be offered. इसमें कहीं पे भी इंटेंशन नहीं है मिस्टर हर्षित का कि वो जो सर्विसेज दे रहा है वो आ, करना चाहता है, क्योंकि रजिस्ट्रेशंस में इशू है हर्षित के एजेंसी में और ये कंप्लायंस शायद हर्षित नहीं करेगा।
The company decide to construct a Nagpur project in two different phase due to shortage of funds. What shall be impact of decision? अगर दो डिफरेंट फेज में प्रोजेक्ट हो रहा है तो हर फेज सेपरेटली देखा जाएगा, हर फेज में रेरा की एप्लीकेबिलिटी देखी जाएगी 500 स्क्वायर मीटर 8 फ्लैट्स की। अगर हर फेज उसको कंप्लाई करता है तो रेरा उसके लिए एप्लीकेबल होगा। So each phase will be considered as a standalone project and separate registration will be given for each phase. ये उसका कॉन्सिक्वेंस है। XYZ Infrastructure Company has taken over the project. Premium company से XYZ Infra ने लिया, मैंने बोला था कि हैंडओवर करना पड़ा due to short of funds. Did changes in the layout of the project, वो लेआउट भी चेंज कर रहे हैं प्रोजेक्ट में। Is it authorized to change the layouts of the project? अब इसके अंदर भैया थोड़ा कंफ्यूजन है, ये मैं चीज बोल दूं। पहली बात को प्रीमियम कंपनी जिसको भी प्रोजेक्ट हैंडओवर करेगी, नए नए प्रमोटर और डेवलपर का ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो पूरे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करे। इस ड्यूरेशन में अगर प्रोजेक्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर में कोई भी चेंज होता है, ऑनगोइंग लेआउट में कोई भी चेंज होता है, तो एग्जिस्टिंग अलॉटीज के 2/3 का आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा। अगर ये एग्जिस्टिंग अलॉटीज के 2/3 का अप्रूवल प्रोजेक्ट ट्रांसफर करते वक्त ही लिया है with the layout change, project transfer करते वक्त ही लिया है विद द लेआउट चेंज, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। The new promoter is required to carry forward the project for complying. क्यों? क्योंकि जब आपने प्रोजेक्ट ट्रांसफर किया था तभी 2/3 अलॉटीज का अप्रूवल आपने अप्रूवल लिया था, and that approval you have took with the changes of the layout, तो फिर जो न्यू प्रमोटर है उसने उसको कंप्लीट करना है। बट अगर आपने लेआउट के लिए पहले अप्रूवल नहीं लिया है जब आपने प्रोजेक्ट ट्रांसफर किया, तो उस केस में आपको 2/3 अलॉटीज का सेपरेट अप्रूवल लेना पड़ेगा। Option C will be in answer in this case. तो यहां पे मैंने अजम्पशन किया है कि भैया जब प्रोजेक्ट ट्रांसफर किया तभी लेआउट चेंजेस किए और तभी 2/3 का अप्रूवल लिया, इसलिए मैंने यहां पे मेंशन किया है कि भैया ये नए प्रोजेक्ट नए प्रमोटर का ऑब्लिगेशन है कि वो इसको कंप्लीट करे। लेकिन अगर मैं फिर भी बोलता हूं कि पहले लेआउट चेंजेस के लिए अप्रूवल नहीं लिया है तो ऑप्शन नंबर सी के लिए हम जा सकते हैं। ये रेरा के क्वेश्चन थे। I will go IBC. The final meeting of committee of creditor was held on 21st March 2020. Is it necessary to hold a meeting in the person or can be arranged otherwise? अगर सिचुएशन इन पर्सन मीटिंग की नहीं है तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से भी मीटिंग ली जा सकती है, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है। ये आईबीसी में और सभी जगह पे नियरली अलाउ करके रखा है, और पैंडेमिक सिचुएशन में तो अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता। Descriptive question, all the four Indian bank has a consortium give a loan to a premium company. How they will form a part of committee of creditor and how their voting shares will be determined. First of all, जितने भी बैंक्स है वो सबसे पहले फाइनेंशियल क्रेडिटर माने जाएंगे और इनके जो वोटिंग राइट है ये टोटल लोन परसेंटेज के फॉर्म में डिवाइड होंगे। ठीक है, टोटल जितना फाइनेंशियल क्रेडिट है वो 100%, जिसमें से ये चार बैंक ने जो लोन दिया है उसके हिसाब से इनके वोटिंग राइट डिवाइड होंगे। तो देखो वही बोला है, Each Indian bank will form a part of committee of creditor. Their voting would be determined on the basis of financial debt owed by them. तो ऐसा नहीं है कि कंसोर्टियम में तो चार बैंक मिलकर एक रिप्रेजेंटेटिव, नहीं, हर बैंक खुद का एक रिप्रेजेंटेटिव भेज सकती है और ऑथोराइज रिप्रेजेंटेटिव के प्रोविजन भी यहां पे अप्लीकेबल होंगे।
JV National Bank is a financial as well as operational creditor of the premium company. JV National Bank ये financial as well as operational creditor है बोले तो क्या वो दोनों डेट क्लब करके वोटिंग कर सकती है? नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं। जब आप financial creditor operational creditor both हो तो आपको कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स में ऑपरेशनल क्रेडिटर के डेट के लिए कोई भी वोटिंग नहीं मिलता, कोई भी राइट नहीं मिलता। You should only work as a financial creditor, आपके ऑपरेशनल डेट काउंट नहीं होते। ये यहां पे आंसर आना चाहिए। सो कंक्लूजन में देखो वही लिखा हुआ है कि आपके सिर्फ ऑपरेशनल डेट यहां पे एक्सक्लूड किए जाएंगे, फाइनेंशियल डेट्स के लिए ही आप सिर्फ यहां पे वोटिंग दे सकते हो। Next, in the context with the Competition Act 2002, answer the following. What procedure do Premium Company and Z Phone Teleservices Limited need to follow to get approval from CCI, assuming the acquisition by company will result in formation of combination? Combination अगर बनने वाला है, मैंने कॉम्बिनेशन का लंबा चार्ट ड्रॉ करके दिया था। कॉम्बिनेशन तीन तरीके से हो सकता है, डायरेक्ट, इनडायरेक्ट कंट्रोल, मर्जर या अमलगमेशन, ठीक है, या तो फिर कॉमन कंट्रोल बाय डायरेक्टर्स वगैरह के हिसाब से अगर है तो उसमें भी अलग-अलग दो पैरामीटर कि भैया सिंगली है तो क्या, कंबाइंड है तो क्या। तो इन्होंने सीसीआई का अप्रूवल कैसे लेना चाहिए, हमने कॉम्बिनेशन की प्रोसीजर्स देखी थी, वो पूरी प्रोसीजर यहां पे दी है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन है, मैं आपको एक मिनट देता हूं कि इस डायरेक्ट क्वेश्चन का आप आंसर पढ़ लीजिए, ये जरा काम का है। Go for it fast. चलो डन।
फिर उसके बाद में एक और सवाल है, डायरेक्ट क्वेश्चन, किसी का नहीं हुआ है तो पॉज कर लीजिए। अगर कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया को ये सस्पिशन है कि दोनों का मर्जर मिलकर कॉम्बिनेशन या एंटी कॉम्पिटिटिव चीज बनेगी, तो यहां पे कमीशन इन्वेस्टिगेशन करना चाहता है, कैसे करेगा? सिंपल सी प्रोसेस है, वही 30 दिन, 7 दिन, 10 दिन वाला प्रोसेस। 30 दिन के अंदर नोटिस दो कि बताओ भैया हम आपके ऊपर इन्वेस्टिगेशन ना करें, फिर डायरेक्टर जनरल से आप उनका रिपोर्ट मांग लो, वो क्या कहना चाहते हैं। 7 वर्किंग डेज के अंदर from the receipt of the response parties to the combination के खिलाफ प्रोसीडिंग किया जा सकता है। फिर 10 डेज का डायरेक्शंस वगैरह अगर प्रॉपरली फॉलो नहीं किए तो सेम डायरेक्ट क्वेश्चन है वापस से कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का। ये आंसर एक बार वापस से पढ़ लीजिए। ये प्रोसेस हमने चार्ट वाइज फॉर्म में हमारे लेक्चर के अंदर बाकायदा पहले ही देखा है, ठीक है, पूरा चार्ट वाइज फॉर्म में आप उसको भी रेफर कर सकते हो। आंसर एक बार रीड कर लीजिए, ठीक है। <coughs> ओके, आंसर रीड करते रहना। सो यहां इस लेक्चर में हम दो ही केस स्टडीज कर रहे हैं। केस स्टडी 1 मैंने किया, 2 आपके लिए होमवर्क है, 3 मैंने किया, 4 आपके लिए होमवर्क है। Uh, मैं ये ट्राई कर रहा हूं कि लेक्चर हाफ आवर के आसपास का बने, सो दैट आप फटाफट केस स्टडी लेक्चर देख के आगे बढ़ पाओ और आपका सब्सटेंशियल समय इसके अंदर इन्वेस्ट ना हो। तो मैं छोटा लेक्चर बनाने की कोशिश कर रहा हूं, बट फर्स्ट टाइम मैं केस स्टडी लेक्चर ले रहा हूं तो मुझे आपके रिस्पॉन्स की जरूरत है। अगर आपको लग रहा है कि लेक्चर थोड़ा फास्ट हो रहा है, ठीक है, तो आप नीचे कमेंट कीजिएगा। आपको लग रहा है स्लो हो रहा है तो नीचे कमेंट कीजिएगा। साथ में आप ये भी सजेस्ट कर सकते हो कि सर आगे और क्या करना चाहिए आपने, तो मैं उस हिसाब से यहाँ पे कंडक्ट करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि पहला ही लेक्चर है। आई ऑल्सो डोंट नो कि भैया आप ये केस स्टडी लेक्चर देख के किस तरीके से रिएक्ट करोगे, तो आपका जो भी जेन्युइन रिप्लाई है आप नीचे लिख सकते हो, उस तरीके से मैं मेरा स्पीड या ओरिएंटेशन एडजस्ट कर सकता हूं, ठीक है। बट मेरा ऐसा कहना है कि नॉर्मली हाफ आवर का लेक्चर अगर हम रखें, एक एक दो दो केस स्टडी 15 15 मिनट्स या 20 20 मिनट्स डिस्कस करें, तो इससे काफी स्पीडियर वे में हम केस स्टडी कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें आपको दो मेहनत जरूर करनी है। पहले तो केस स्टडी आपको रीड करनी है, फिर उसके फैक्ट जब मैं डिस्कस कर रहा हूं तो ध्यान देना है, फिर क्वेश्चन आंसर आपने मेरे साथ डिस्कस करना है और एंड में क्वेश्चन आंसर आपने खुद ने भी एक बार पढ़ना है। तो एक पहला रीडिंग आपको करना है केस स्टडी का और एक एंड का क्वेश्चन आंसर का रीडिंग आपको करना है, क्योंकि देखो एग्जाम में केस स्टडी रीड करने के लिए मैं नहीं आने वाला, मैं तो वैसे भी रीड कर सकता हूं, मेरे को तो एक्सपीरियंस है, लेकिन रीडिंग की हैबिट आपको लगनी चाहिए, ठीक है। इसलिए सबसे पहला रीडिंग आपने करना है और एंड में कंक्लूसिव क्वेश्चन आंसर का रीडिंग भी आपने करना है। It is just for the sake to understand कि भैया केस स्टडी के क्वेश्चन आंसर आपको समझ में आए हैं क्या। तो आपका जो भी रिप्लाई है कृपया आप नीचे लिखिएगा, मैं नेक्स्ट केस स्टडी के लेक्चर के अंदर इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश करूंगा। Thank you so much. हर दो दिन में एक लेक्चर हम यहाँ पे अपलोड करेंगे, नियरली दो दो केस स्टडीज का। 12 से 13 लेक्चर के अंदर नियरली 12 से 13 घंटे भी हम बोल सकते हैं, या 10 से 12 घंटे में आपके नियरली हम 25 केस स्टडीज कवर करेंगे। बचे हुए 25 आपको होमवर्क के लिए आ सकते हैं। Thank you so much for watching this lecture. This is Darshan Khare signing out. Good day, God bless you, take care बेटा।